Hello everyone, my name is Trivesh and you are watching my YouTube channel. आज की इस वीडियो में दो चीज़ें आपको बहुत अच्छी तरह से सीखने को मिलेंगी। सबसे पहला कि एक्सेप्टेबल मिस्टेक्स क्या होती हैं। मैं बताता रहता हूं कि भाई हिंदी के grammar के हिसाब से भी हम सही नहीं बोलते हैं अगर हिंदी की बात करें तो। सेम इंग्लिश में भी होता है कि इंग्लिश भी आ, ऐसी स्पोकन में बहुत सारी चीज़ें आपको मिलेंगी जो ग्रामेटिकली गलत है लेकिन बहुत चलती हैं, तो वो एक्सेप्टेबल होती हैं। तो ये चीज़ें ना थोड़ा कन्फ्यूज़ कर देती हैं। तो आज ऐसे सेंटेंसेस भी आपको इस वीडियो के अंदर मिलेंगे, मैं उनको समझाने की कोशिश करूँगा। और सेकेंड, आपको ऐसी चीज़ें मिलेंगी जिनका मीनिंग मतलब है कुछ और, अगर आपको बिल्कुल उनको ट्रांसलेट करोगे तो अलग मीनिंग निकलेगा, लेकिन उनका एक्चुअल मीनिंग कुछ और होता है। तो ये दो तीन चीज़ें आपको सीखने को मिलेंगी, तो ध्यान से इस वीडियो को देखना। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पे पहला सेंटेंस है, आपको किस तरह के एडजस्टमेंट्स करने पड़े। आपको किस तरह के एडजस्टमेंट्स करने पड़े। सेंटेंस कौन सा है ये? सेंटेंस है आपका पास्ट इंडेफिनिट। पास्ट इंडेफिनिट में सवाल पूछा जा रहा है जिसका जवाब मैं हाँ या ना में नहीं दे सकता। तो फॉर्मूला क्या होगा हमारा? Question word, main word, doer और एक्शन। ठीक है, ये होगा। यहाँ पे एक्शन क्या है ये चीज़ बहुत ध्यान से समझना। करना पड़ा, ठीक है, मजबूरी वाली चीज़, जैसे कि मैं बोलूँ मुझे रोज़ जाना पड़ता है, सो I have to go, तो एक्शन है यहाँ पे हैव टू, ठीक है, तो करना पड़ा, यहाँ पे भी एक्शन हैव टू ही है। ठीक है, दो चीज़ समझ में आ गई। अब सेंटेंस की फॉर्मेशन क्या बताई थी मैंने, question word, main word, doer और एक्शन। तो बनाते हैं। क्वेश्चन वर्ड क्या है यहाँ पे, किस तरह के एडजस्टमेंट्स, ये पूरा क्वेश्चन वर्ड है। So what kind of adjustments, फिर मेन वर्ड डिड, फिर डूअर यू, और एक्शन क्या बताया मैंने, have to. So what kind of adjustments did you have to make, ठीक है, ये बनना चाहिए था। ये हो गया ग्रामेटिकली करेक्ट सेंटेंस। अब यहाँ पे स्पोकन में ये चीज़ क्या क्या चल हो रही है कि इन्होंने डिड को हैव टू के अंदर लगा के हैव की सेकंड फॉर्म बन गई, क्योंकि डिड छुपता है तो सेकंड फॉर्म बनती है, और हैव की सेकंड फॉर्म हैड बन गई। ठीक है, तो ये सेंटेंस हैड वाला नहीं है, ये सेंटेंस है आपका पास्ट इंडेफिनिट ही, सिर्फ हैव की सेकंड फॉर्म लगी हुई है ग्रामेटिकली, जो कि गलत है क्योंकि डिड छुपा रखा है, सवाल में डिड निकालना चाहिए था, लेकिन ऐसी चीज़ें बहुत मिलती हैं। जैसे कि अगर मैं किसी से पूछूँ तुम कल कहाँ गए थे, सो सवाल बनना चाहिए था कि where did you go yesterday, ये बनना चाहिए था, लेकिन आपको ऐसा मिल जाएगा वेयर you went yesterday, ऐसे भी मिल जाएगा कि गो की सेकंड फॉर्म लग गई, डिड छुपा दिया। ठीक, तो ये एक्सेप्टेबल मिस्टेक है। तो दोबारा से सेंटेंस को एक बार देख लेते हैं, आपको किस तरह के एडजस्टमेंट्स करने पड़े, what kind of adjustments you had to make, या फिर did you have to make, दोनों सेंटेंस बिल्कुल सही है, आपको जो ठीक लगे आप बना सकते हैं। जब आप मुंबई आई, ठीक है, अब एक चीज़ मैं आपको और समझा देता हूँ, आप क्या करना शुरू करो, आ, हिंदी का जो सेंटेंस है ना वो डूअर से पकड़ो, ठीक है, मतलब हिंदी का जो सेंटेंस है वो डूअर से पकड़ो, उससे पहले की चीज़ को लगा दो, उसको ट्रांसलेट करके छोड़ दो। जैसे यहाँ पे है, जब आप मुंबई आई, अब जब के लिए मैंने वैन लगाया और उसको साइड में रख दो, सेंटेंस है आप मुंबई आई, ठीक है, सेंटेंस कौन सा है, सेंटेंस है आपका Past indefinite sentence. So doer main word action यही आना चाहिए। डूअर कौन है? आप, you, main word did, action आना कम, लेकिन सिंपल सेंटेंस है तो डिड छुपेगा, कम के अंदर सेकंड फॉर्म बन जाएगी। अगर नेगेटिव या फिर क्वेश्चन वाला होता तो डिड बाहर निकलता। So you came to Mumbai, आप मुंबई आई, तो पूरा सेंटेंस बन गया। जब आप मुंबई आई, when you came to Mumbai, जैसे सांस्कृतिक अंतर या खाना, सो सांस्कृतिक अंतर मतलब कल्चरल डिफरेंसेस। अब जैसे के लिए लाइक लगाया, लाइक कल्चरल डिफरेंसेस और फूड, बहुत से लोग कमेंट करते हैं, ठीक है, बहुत से लोग कमेंट करते हैं। तो यहाँ पे सेंटेंस कौन सा है? प्रेजेंट इंडेफिनिट का सेंटेंस है, ठीक है, do does वाला सेंटेंस है। फॉर्मूला क्या लगेगा? सिंपल सेंटेंस है, ना, ना नेगेटिव है ना क्वेश्चन है, तो फॉर्मूला वही मेन वर्ड डूअर और एक्शन। मेन वर्ड कौन, sorry, <clears throat> doer main word action, मेरा, मैं कंफ्यूज ही हो गया था, तो ठीक है, तो डूअर मेन वर्ड और एक्शन, ये फॉर्मूला लगेगा। अब यहाँ पे डूअर कौन है? बहुत से लोग कमेंट करते हैं, डूअर है बहुत से लोग, so lots of people, lots of people, फिर मेन वर्ड आना चाहिए डू, क्योंकि प्लूरल है तो डू लगेगा। अब एक्शन क्या है? कमेंट करना, सो कमेंट, लेकिन सिंपल है तो डू छुपेगा कमेंट के अंदर और उसमें कोई चेंज नहीं होगा। So lots of people comment, बहुत से लोग कमेंट करते हैं कि आपका बोलने का तरीका नकली है, ठीक है। अब की के लिए दैट लगाओ, साइड में रख दो, सेंटेंस पकड़ेंगे, आपका बोलने का तरीका नकली है, ठीक है। अब ये वाला सेंटेंस है सिंपल प्रेजेंट, इसमें कुछ एक्शन नहीं है, सिर्फ एक स्टेट की बात चल, बात चल रही है। सो फॉर्मूला क्या होगा? किसकी बात कर रहे हैं, फिर मेन वर्ड, फिर वो क्या है, ठीक है जी। सो आपका बोलने का तरीका नकली है, तो किसकी बात कर रहे हैं? आपका बोलने का तरीका। सो बोलने के तरीकों को हम बोलते हैं एक्सेंट, ठीक है, your accent. अब मेन वर्ड आएगा, सिंगुलर है तो is, your accent is, अब वो क्या है? नकली, फेक, ठीक है। सो पूरा सेंटेंस क्या बना? बहुत से लोग कमेंट करते हैं कि आपका बोलने का तरीका नकली है, lots of people comment that your accent is fake, ठीक है। एक्सेंट की जगह आप द वे यू स्पीक, ये सब चीज़ें भी लगा सकते हो। क्या आपने इन सभी मुद्दों का सामना किया, ठीक है। पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस है, सवाल पूछा जा रहा है जिसका जवाब मैं हाँ या ना में दे सकता हूँ, ठीक है। सो क्या आपने इन सभी मुद्दों का सामना किया, इसका फॉर्मूला क्या लगेगा? जब भी ऐसा सवाल आए जिसका जवाब आप हाँ या ना में दे सकते हो, मेन वर्ड सबसे पहले आ जाएगा। So main word doer action, ये होता है इसका फॉर्मूला, ठीक है। तो मेन वर्ड क्या लगेगा? Did. Doer कौन है? आप, you. Action क्या है? सामना करना, मतलब फेस, ठीक है, किसी चीज़ को फेस करना, सामना करना। सो did you face, क्या आपने सामना किया ऑल these issues, इन सभी मुद्दों का। इश्यूज़ में आपके मुद्दे, दिक्कत, परेशानी, ये सब चीज़ें आ जाती हैं। सो क्या आपने इन सभी मुद्दों का सामना किया? Did you face all these issues.
अभी कह रही हाँ बहुत सारे लोग हैं जिन्हें मेरे बोलने के तरीके से दिक्कत है। अभी इसमें काफ़ी सारे सेंटेंसेस मिलेंगे आपको, काफ़ी सारी चीज़ें मिलेंगी। पहला, हाँ के लिए यस लगाओ, साइड में रख दो। बहुत सारे लोग हैं। अब ये चीज़ मैंने बताई हुई है कि जब भी हम किसी चीज़ की सिर्फ प्रेजेंस की, एग्जिस्टेंस की बात करते हैं कि कोई चीज़ है, कहाँ है, कैसे है, वो चलो छोड़ो, अगर बस प्रेजेंस एग्जिस्टेंस की बात कर रहे हैं तो आप उसको देयर से शुरू करो और देयर के तुरंत बाद आपका मेन वर्ड आ जाएगा, ठीक है। सो जैसे कि मैं बोलूँ कि फ्रिज में एक बोतल है, so there is a bottle in fridge, ठीक है, इस तरह से। सो बहुत सारे लोग हैं, तो देयर के बाद बहुत सारों की बात करें तो are, there are lot of people, बहुत सारे लोग हैं, there are lot of people जिन्हें मेरे बोलने के तरीके से दिक्कत है, ठीक है। अब यहाँ पे जो सेंटेंस है, ये सेंटेंस है कि जो दिक्कत रखते हैं, ठीक है, जो दिक्कत रखते हैं, तो ये सेंटेंस है आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट। एक्शन क्या है यहाँ पे, रखना, मतलब उनको कुछ चीज़ है। एक्शन है यहाँ पे हैव, ध्यान से समझना इस चीज़ को, एक्शन है यहाँ पे हैव, ठीक। सो सेंटेंस जिन्हें दिक्कत है, जो दिक्कत रखते हैं, इस तरह से बनेगा। और डूअर मेन वर्ड एक्शन, ये फॉर्मूला रहेगा। सो डूअर कौन है, जिन्हें। अब जिन्हें, जब लोगों की बात कर रहे हैं तो हम हु का यूज़ करेंगे। सो हु, ये हो गया डूअर। मेन वर्ड आपका आएगा डू, ठीक है, क्योंकि लो-, लोगों की बात कर रहे हैं, प्लूरल है, ठीक है। अब एक्शन क्या है यहाँ पे, दिक्कत है, जो रखते हैं, हैव, ठीक है। सो हु डू हैव आना चाहिए, डूअर मेन वर्ड एक्शन, लेकिन सिंपल है तो डू छुप गया हैव के अंदर, कोई चेंज नहीं आया हैव में। हु हैव, अब क्या है उन्हें, इशू, हु हैव इशू, जिन्हें दिक्कत है, ठीक है, जिन्हें दिक्कत है किस चीज़ से, विद द वे, जिस तरीके से, आई स्पीक, मैं बोलती हूँ, ठीक है। अभी जो आई स्पीक है, मैं बोलती हूँ, ये भी प्रेजेंट इंडेफिनिट सेंटेंस है। I do speak, do और मेन वर्ड एक्शन, लेकिन डू छुप गया स्पीक के अंदर, कोई चेंज नहीं आया। द वे का मतलब जिस तरह से, आप यहाँ पे लाइक भी लगा सकते हो, लाइक आई स्पीक, इस तरह से भी लगा सकते हो। तो पूरा सेंटेंस बना, हाँ बहुत सारे लोग हैं जिन्हें मेरे बोलने के तरीके से दिक्कत है। Yes there are lot of people who have issue with the way I speak. मैं लगातार खुद को आगे बढ़ाना और सुधारना चाहती हूँ, ठीक है जी। अब यहाँ पे लगातार जो वर्ड है, ऐसी जो चीज़ें होती है ना, आपको कई सेंटेंसेस में मिलेंगी, ठीक है। जैसे जस्ट आ जाता है, इवन, अ, जस्ट आ गया, और काफ़ी सारी चीज़ें मैं सेंटेंस में बता, बताता रहता हूँ, हर वीडियो में दो तीन चीज़ें ऐसी आ ही जाती हैं। सो ये जो चीज़ है ना, इसको आप चाहो तो सेंटेंस के बिल्कुल एंड में लगा दो या फिर एक्शन से पहले लगा दो, ठीक है, लगातार, ठीक है। इसके लिए आप कॉन्टीन्यूसली का यूज़ कर सकते हो और कंसिस्टेंटली का यूज़ कर सकते हो, ठीक, कॉन्स्टेंटली का, सॉरी, कॉन्स्टेंटली का यूज़ कर सकते हो। तो सेंटेंस कौन सा है, चाहती हूँ, ताहती है, प्रेजेंट इंडेफिनिट सेंटेंस है और सिंपल फॉर्मेशन है, ना ही नेगेटिव है ना ही क्वेश्चन है। तो फॉर्मूला क्या रहेगा, डू और मेन वर्ड एक्शन। डूअर कौन है, मैं, आई, फिर मेन वर्ड आना चाहिए डू, ठीक है। एक्शन क्या है यहाँ पे, चाहना, want to, so I do want to आना चाहिए, लेकिन सिंपल है तो डू छुप गया, वांट टू के अंदर कोई चेंज नहीं आया। आई वॉन्ट टू, क्या चाहती हूँ मैं, खुद को आगे बढ़ाना मतलब ग्रो करना, ठीक है, I want to grow और सुधारना खुद को एंड इम्प्रूव माई सेल्फ, ठीक है। So I want to grow and improve myself. अब एंड में अगर आप चाहो तो यहाँ पे कॉन्स्टेंटली लगा दो कि I want to grow and improve myself constantly, या फिर आप इस चीज़ को एक्शन से पहले लगा दो। एक्शन क्या है, वांट टू, ठीक है। So I constantly want to grow and improve myself, मैं लगातार खुद को आगे बढ़ाना और सुधारना चाहती हूँ, ऐसे बन जाएगा। लेकिन मुझे ये बात भी समझ में आई है, ठीक है, मतलब आ गई है उस तरीके से। तो सेंटेंस कौन सा है, ये वाला सेंटेंस है, ये आपका प्रेजेंट परफेक्ट सेंटेंस, ठीक है। पहली बात तो ये है। अब ये सेंटेंस कई तरीके से बन सकता है, ठीक है। I have got one thing, I have understood one thing, I have realised one thing, ये कई तरीके से बन सकता है। लेकिन जब जिस तरह से यहाँ पे सेंटेंस बोला गया, मैं आपको वो चीज़ क्लियर करने की कोशिश करता हूँ। लेकिन के लिए बट लगाओ, साइड में रख दो, सेंटेंस पकड़ते हैं, मुझे ये बात भी समझ में आ गई है, ठीक है, ये वाला सेंटेंस है। तो इस चीज़ के लिए ना टर्म यूज़ होती है, to come to the terms of the facts, ठीक है। Come to the terms of the fact का मतलब होता है, अगर इसको शुद्ध हिंदी में जाओगे, ठीक है, तो टर्म्स का मतलब शर्तें हो गया, फैक्ट्स का मतलब तथ्य हो गया, तो बहुत ही कंफ्यूजिंग मीनिंग निकलेगा, बहुत ही कंफ्यूजिंग। लेकिन इसका मीनिंग होता है, इस पूरे स्ट्रक्चर का मीनिंग होता है कोई चीज़ क्लियर हो जाना, किसी चीज़ पे भरोसा कर लेना, कोई चीज़ समझ में आ जाना, एक्सेप्ट कर लेना कि हाँ जी भाई ये चीज़ ऐसी है और मैं समझ गया इस चीज़ को। तो उस पूरी चीज़ के लिए हम इस टर्म का यूज़ करते हैं, come to the terms of the facts, ठीक है, ऐसे। तो यहाँ पे सेंटेंस कौन सा है, प्रेजेंट परफेक्ट, ठीक है। डूअर मेन वर्ड एक्शन की फॉर्मेशन रहेगी। सो डूअर कौन है, मैं, आई, मेन वर्ड लगेगा हैव, ठीक है। ऑल्सो मैंने यहाँ एक्शन से पहले लगा दिया, ठीक है। और एक्शन क्या है यहाँ पे, वही come to the terms of the fact. अब कम की थर्ड फॉर्म लगी है तो कम की थर्ड फॉर्म कम ही होती है, यहाँ पे थर्ड फॉर्म का यूज़ किया गया है, ठीक है। लेकिन मुझे ये बात भी समझ में आ गई है, but I have also come to the terms of the facts. मेरी परवरिश यहाँ नहीं हुई है। अब ये सेंटेंस कौन सा है, बड़ा मज़ेदार है। ये सेंटेंस है आपका प्रेजेंट परफेक्ट का पैसिव, ठीक है, कि मतलब मेरी परवरिश यहाँ नहीं की गई है, किसने की है इस पे जोर नहीं दिया है, सिर्फ कोई चीज़ की गई है, ठीक है। मैं बोलूँ this wall has been painted, इस दीवार को पेंट किया गया है, किसने किया है, मैंने उस पर जोर ही नहीं दिया, ठीक है, काम पे जोर है यहाँ पे, वो होता है पैसिव सेंटेंस। सो मेरी परवरिश यहाँ नहीं हुई है, मेरी परवरिश यहाँ नहीं की गई है, ठीक है। सो <clears throat> नेगेटिव सेंटेंस हो गया। फॉर्मेशन क्या रहेगी, पहला आपका डूअर, फिर मेन वर्ड, फिर नॉट और फिर एक्शन की थर्ड फॉर्म, ठीक है, एक्शन की थर्ड फॉर्म आएगी पैसिव वॉइसेस में, पैसिव सेंटेंसेस में। सो डूअर कौन है, मैं, किसकी नहीं की गई है, मतलब मेरी, सो आई, फिर मेन वर्ड यहाँ पे यूज़ होता है हैव बीन, समझ रहे हो, हैव बीन, ठीक। सो हैव बीन का मैंने बताया हुआ है कि हैव बीन, हैज़ बीन हो, और विल बी हो, इस तरह की जो चीज़ें होती हैं, तो नॉट जो लगता है वो पहले उसके साथ लगता है, जैसे विल बी में विल नॉट बी, इस तरह से, ठीक। सो यहाँ पे हैव के साथ नॉट लगेगा, फिर आएगा been. So doer main word not और action, so I have not been. अब एक्शन आया है आपका मतलब परवरिश करना मतलब रेज करना। So I have not been raised, third form लगी है रेज की, हेयर यहाँ पे, तो मेरी परवरिश यहाँ नहीं हुई है, मुझे, मेरी परवरिश यहाँ नहीं की गई है। So I have not been raised here. मैं सोनाक्षी जितना अच्छा कभी नहीं बोल पाऊंगी, मतलब यह हिंदी की बात कर रहे हैं, हिंदी बोलने की बात कर रहे हैं, तो मैं सोनाक्षी जितना अच्छा कभी नहीं बोल पाऊंगी। अब मैंने एज वाली जो वीडियो बनाई थी उसमें मैंने ये चीज़ क्लियर बताई हुई है कि जब हम इस तरीके को कंपेयर करते हैं एज टॉल और एज, एज गुड एज, तो एज का यूज़ इस तरह से भी होता है। मैंने शायद छः या सात यूज़ बताए थे, आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी। सो मैं सोनाक्षी जितना अच्छा कभी नहीं बोल पाऊँगी, सेंटेंस कौन सा है? फ्यूचर का सेंटेंस है, ठीक है, फ्यूचर का सेंटेंस और नेगेटिव है, लेकिन यहाँ नेगेटिव के लिए नॉट लगाने की ज़रूरत नहीं है कि कभी नहीं के लिए हम नेवर लगा देंगे, समझ रहे हो, इस तरह से। सो, uh, फ्यूचर इंडेफिनिट का सेंटेंस आप इस ऐसे ले सकते हो, I, I will not be able, ठीक है, कि मैं उस लायक नहीं होऊंगी, इस तरीके से, ठीक है। तो होने वाले सेंस के लिए बी का यूज़ किया गया है यहाँ पे। So I will never be able, मैं कभी भी उस लायक नहीं होऊंगी, ठीक है। I will never be able किस चीज़ के लिए? To speak as good as Sonakshi, कि सोनाक्षी जितना अच्छा बोलने के लायक मैं कभी नहीं होऊंगी, इस तरह से सेंटेंस की फॉर्मेशन बनी। सो मैं सोनाक्षी जितना अच्छा कभी नहीं बोल पाऊंगी, I will not be able to speak, ठीक है, मैं नहीं बोल पाऊंगी, I will not be able to speak as good as Sonakshi, Sonakshi जितना अच्छा, ऐसे सेंटेंस बना। लेकिन ये मुझे अपने आप में लगातार सुधार करने से नहीं रोक रहा है, ठीक है। सेंटेंस सिंपल समझ में आ गया कौन सा है ये, आपका प्रेजेंट कॉन्टीन्यूअस सेंटेंस है और नेगेटिव है, ठीक है। लेकिन के लिए बट लगाओ, साइड में रख दो। यहाँ पे डूअर है ये, ये मुझे अपने आप में सुध-, लगातार सुधार करने से नहीं रोक रहा है। फॉर्मेशन क्या रहेगी? Doer, main word, not, action की फर्स्ट फॉर्म में I N G, क्योंकि कॉन्टीन्यूअस सेंटेंस है, ठीक। डूअर कौन है? ये, इट, इसके साथ लगेगा मेन वर्ड is, फिर आएगा not, action क्या है यहाँ पे? रोकना, तो स्टॉप की फर्स्ट फॉर्म में I N G, stopping. So it is not stopping me, ये मुझे नहीं रोक रहा है from continuously improving myself. किस चीज़ से? Continuously improving myself. Improve के अंदर I N G क्यों लगा हुआ है? नानी ने वाला सेंस आ रहा है, सुधार करने से, सुधारने से, वो वाले सेंस के लिए यहाँ पे इम्प्रूव में I N G लगा हुआ है, ठीक है। लेकिन ये मुझे अपने आप में सुधार, लगातार सुधार करने से नहीं रोक रहा है, but it is not stopping me from continuously, ठीक है, कॉन्टीन्यूसली इंप्रूविंग my self. अगर जैसे मैं बोलूँ कि तुम मुझे खेलने से नहीं रोक सकते, ठीक है, so you can not stop me from playing, ठीक है, इस तरह से I N G का यूज़ होगा, ठीक। तो, अ, नेक्स्ट देखते हैं।
मैं लगभग हर दिन क्लास के लिए जाती हूँ। प्रेजेंट इंडेफिनिट सेंटेंस है, सिंपल फॉर्मेशन है, doer main word action. Doer है मैं, आई, मेन वर्ड आई के साथ do, action क्या है जाना, गो, I do go आना चाहिए, सिंपल है तो डू छुप गया, गो के अंदर कोई चेंज नहीं आया। आई गो, मैं जाती हूँ, आई गो टू क्लास, मैं क्लास जाती हूँ, लाइक ऑलमोस्ट एवरी डे। अब लाइक ऑलमोस्ट एवरी डे मतलब हर दिन की तरह, इस तरह से सेंटेंस बना, ठीक है, हर दिन की तरह मैं क्लास जाती हूँ। सो जो सेंस लेकर चलता है इसका मतलब है कि मैं हर दिन क्लास जाती हूँ, लगभग हर दिन क्लास जाती हूँ, ठीक है। So I go to class like almost every day, ठीक है, ऑलमोस्ट मतलब लगभग, ठीक है, करीब करीब लगभग, करीब करीब लगभग मैं रोज़ क्लास जाती हूँ, इस तरह से। So I go to class like almost every day. आप जब पहली बार आई थी, ठीक है, अब ये सेंटेंस चाहो तो आप इसको पास्ट परफेक्ट भी बना सकते हो, ठीक है, when you had, इस तरह से, when you had come for the first time, ऐसे भी बन जाएगा ये। आप चाहो तो इसको प्रेजेंट सॉरी पास्ट इंडेफिनिट में बना दो, कोई दिक्कत नहीं है। पास्ट परफेक्ट और पास्ट इंडेफिनिट दोनों में ये सेंटेंस बन सकता है। ग्रामेटिकली देखने जाओ तो ये पास्ट परफेक्ट में होना चाहिए था, लेकिन अब जैसा यहाँ पे है मुझे तो वही चीज़ समझानी है ना, ठीक है। तो जब आप पहली बार आई थी, अब जब के लिए वैन लगाओ, साइड में रख दो, डूअर से पकड़ते हैं, आप पहली बार आई थी, ठीक है। सो डूअर, मेन वर्ड और एक्शन, फॉर्मेशन यही रहेगी, पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस है। डूअर कौन है? आप, you, main word लगेगा did, action है यहाँ पे आना, कम, लेकिन सिंपल है तो डिड छुप गया कम के अंदर और वो सेकंड फॉर्म बन गई केम। When you came, जब आप आई, फॉर द फर्स्ट टाइम, पहली बार, ठीक है, so for the first time, पहली बार, अगर दूसरी बार होता फॉर द सेकंड टाइम, ऐसे। सो जब आप पहली बार आई थी, when you came for the first time, घर खोजने में आपको किस तरह की कठिनाइयों का सामना करना पड़ा, ठीक है जी। अब यहाँ पे फिर जैसे एक पहला सेंटेंस आया था ना, उसी के, उसी के जैसा है यहाँ पे भी। कौन सा सेंटेंस है? पास्ट इंडेफिनिट, ठीक है। अब फॉर्मेशन क्या होनी चाहिए, सवाल पूछा जा रहा है जिसका जवाब मैं हाँ या ना में नहीं दे सकता। सबसे पहले वाला जो सेंटेंस था सेम वही है, और ग्रामेटिकल एरर जो है, एक्सेप्टेबल मिस्टेक जो है वो भी सेम है, ठीक है। सो आना फॉर्मूला है question word, main word, doer और एक्शन। सो क्वेश्चन वर्ड क्या है यहाँ पे, किस तरह की परेशानियाँ, ये पूरा क्वेश्चन वर्ड है। So what kind of difficulties, ठीक। फिर आएगा मेन वर्ड did, फिर एक्शन, सॉरी फिर डूअर you, और फिर एक्शन, यहाँ पे सामना करना face. So what kind of difficulties did you face, ये सेंटेंस की फॉर्मेशन होनी चाहिए जो ग्रामेटिकली करेक्ट होगी। लेकिन यहाँ पे क्या करा, वही वाली पहली वाली जो थी एक्सेप्टेबल मिस्टेक वही की है कि डिड छुपा दिया एक्शन के अंदर। So what kind of difficulties you faced, ठीक है, इन फाइंडिंग अ हाउस, घर ढूँढने में, ठीक है। अब ये फाइंड के अंदर I N G भी ना नीने वाले सेंस के लिए लगा हुआ है, घर ढूँढने में, ठीक। So in finding a house, so what kind of difficulties did you face in finding a house, ये ग्रामेटिकली सही है। और what kind of difficulties you faced in finding a house, ये सेंटेंस आपका, अ, स्पोकन में एक्सेप्टेबल है लेकिन ग्रामेटिकली गलत है।
क्योंकि लोग आपको आपके धर्म के आधार पर भेदभाव करते हैं, सॉरी लोग, क्योंकि लोग आपके धर्म के आधार पर भेदभाव करते हैं, ठीक है। अब देखो भेदभाव करने का मतलब पता क्या होता है, इसको बोलते हैं डिस्क्रिमिनेट, ठीक है, भेदभाव, डिस्क्रिमिनेट, ठीक। तो यहाँ पे एक्शन यहाँ पे यही है, भेदभाव करना, तो discriminate is action here. So, uh, sentence is present indefinite sentence and the formula will be, क्योंकि के लिए बिकॉज लगाओ, साइड में रख दो, ठीक है, डूअर से उठाते हैं। लोग आपको आपके, अ, लोग आपके धर्म के आधार पर भेदभाव करते हैं, यहाँ से उठाते हैं। So doer main word action, doer कौन है यहाँ पे, लोग, पीपल, ठीक है। फिर मेन वर्ड आएगा, मेन वर्ड पीपल के साथ लगेगा डू, ठीक, और एक्शन क्या है, डिस्क्रिमिनेट। लेकिन सेंटेंस सिंपल है तो डू छुप गया डिस्क्रिमिनेट के अंदर और कोई चेंज नहीं हुआ, ठीक। सो पीपल डिस्क्रिमिनेट, लोग भेदभाव करते हैं on the basis of your religion. On the basis का मतलब किसी चीज़ के आधार पर, ठीक है, on the basis of your religion, आपके धर्म के आधार पर, समझ गए। सो ऑन द बेसिस भी बहुत ही, अ, मतलब बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाली चीज़ है, on the basis of something मतलब किसी चीज़ के आधार पर, क्योंकि लोग आपके धर्म के आधार पर भेदभाव करते हैं, because people discriminate on the basis of your religion. अभी कह रहे जब मैं एक घर खोज रही थी, ठीक है, अब जब के लिए वैन लगाओ और साइड में रख दो। सेंटेंस हम यहाँ से पकड़ेंगे, मैं एक घर खोज रही थी, समझ गए। तो, अ, present sorry, past continuous sentence है, डूअर मेन वर्ड एक्शन की फर्स्ट फॉर्म में आई एन जी। डूअर कौन है, मैं, आई, मेन वर्ड लगेगा वॉज, एक्शन क्या है यहाँ पे, ढूंढना, सर्च, और उसमें I N G, I was searching, ठीक है, फॉर अ होम, या फिर I was searching a home, ये भी सेंटेंस बन जाता। तो जब मैं घर खोज रही थी, when I was searching for a home, और मुझे एक मिल गया था, और मुझे एक मिल गया था। अब ये सेंटेंस भी आपका पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस है, और के लिए एंड लगाया, साइड कर दिया, मुझे एक मिल गया था। सो आई डिड फाइंड आना चाहिए, डूअर मेन वर्ड एक्शन, लेकिन डिड छुप गया फाइंड में और वो फाउंड बन गया, आई फाउंड वन, ठीक है, मुझे एक मिल गया था। तो पूरा सेंटेंस क्या बना, जब मैं एक घर खोज रही थी और मुझे एक मिल गया था, when I was searching for a home and I found one. मेरे ब्रोकर ने मालिक को बताया कि ये एक अभिनेत्री के लिए है, ठीक है जी। तो सेंटेंस कौन सा है यहाँ पर, पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस, कि मेरे ब्रोकर ने मालिक को बताया, मालिक मतलब जो उसका ओनर है घर का, लैंडलॉर्ड, ओनर, ये कुछ भी। So, uh, doer main word action की फॉर्मेशन होगी, डूअर कौन है, मेरा ब्रोकर, ठीक है। सो माई ब्रोकर, ब्रोकर मतलब जो इन चीज़ों में, अ, आपको मतलब कमीशन लेते हैं, आपको घर खोज के दे देंगे, इतना कमीशन मेरा होगा, ठीक है। सो डूअर है my broker, main word did, action बताना, टेल, लेकिन सिंपल है, डिड छुप गया, टेल के अंदर टोल्ड बन गया। सो माई ब्रोकर टोल्ड, मेरे ब्रोकर ने बताया किसको, दी ओनर, मालिक को बताया दैट की this is for an actress, ये एक अभिनेत्री के लिए है। ये वाला जो सेंटेंस है ये आपका सिंपल प्रेजेंट सेंटेंस है, ठीक है जी। सिंपल प्रेजेंट सेंटेंस की फॉर्मेशन क्या रखी है, किसकी बात कर रहे हैं, फिर मेन वर्ड, फिर वो क्या है, ठीक है। सो ये एक अभिनेत्री के लिए है, ठीक, तो ये की बात कर रहे हैं तो दिस, फिर मेन वर्ड is, अब वो क्या है, एक अभिनेत्री के लिए, सो फॉर एन एक्ट्रेस, ठीक है। सो मेरे ब्रोकर ने मालिक को बताया कि ये एक अभिनेत्री के लिए है। My broker told the owner that this is for an actress. उन्होंने कहा नहीं नहीं, पहले उन्होंने कहा, past indefinite sentence. So doer main word action, doer कौन है यहाँ पे, दे, फिर डिड और फिर से, लेकिन डिड छुप गया, से के अंदर सेड बन गया। They said, उन्होंने कहा नहीं नहीं हम फिल्म इंडस्ट्री से किसी को घर नहीं दे सकते, मतलब फिल्म इंडस्ट्री से कोई होगा हम उसको नहीं घर दे सकते। तो सेंटेंस कौन सा है ये वाला, आपका कैन वाला, सकता है सकती है वाला, ठीक है। सो सेंटेंस डूअर से पकड़ते हैं, उससे जो पहले की चीज़ है नहीं नहीं, इसको लगा दिया नो नो। सेंटेंस पकड़ते हैं हम फिल्म इंडस्ट्री से किसी को घर नहीं दे सकते, ठीक है। So doer main word not और एक्शन। डूअर कौन है, हम, वी, मेन वर्ड लगेगा कैन, उसके साथ not, action क्या है, देना, give. So we can not give, हम नहीं दे सकते क्या, we can not give the house, हम घर नहीं दे सकते, टू एनी वन, किसी को भी, फ्रॉम द फिल्म इंडस्ट्री, जो कि मतलब फिल्म इंडस्ट्री से, ठीक है, ऐसे सेंटेंस बना। सो, उन्होंने कहा नहीं नहीं हम फिल्म इंडस्ट्री से किसी को घर नहीं दे सकते। They said no no we can not give the house to anyone from the film industry, क्योंकि फिल्म इंडस्ट्री के लोग सभ्य लोग नहीं होते हैं। ओके ठीक। <laughs> तो ये सेंटेंस कौन सा है, ये है आपका सिंपल प्रेजेंट सेंटेंस। इसके अंदर कुछ एक्शन नहीं है, सिर्फ एक स्टेट की बात कर रहे हैं। तो इसकी फॉर्मूला क्या होगा, किसकी बात कर रहे हैं, फिर मेन वर्ड, फिर वो क्या है। लेकिन यहाँ पे नॉट का भी यूज़ होगा, ठीक है, नॉट का, क्योंकि नहीं नेगेटिव सेंटेंस है। सो पहले किसकी बात कर रहे हैं, फिर मेन वर्ड, फिर नॉट, फिर वो क्या है, इस तरह से। सो देखो क्योंकि के लिए because लगाओ, साइड में रख दो, ठीक है। फिल्म इंडस्ट्री के लोग सभ्य नहीं होते हैं, किसकी बात कर रहे हैं, फिल्म इंडस्ट्री के लोगों की। सो फिल्म इंडस्ट्री पीपल, फिर मेन वर्ड आएगा, यहाँ पे प्लूरल है तो आर लगेगा, फिर नॉट लगेगा, ठीक है। मेन वर्ड not लग गया, अब वो क्या नहीं है, सभ्य नहीं है, सभ्य लोग नहीं है। सो डिसेंट पीपल, सभ्य लोग, डिसेंट पीपल, वो क्या नहीं है, सभ्य लोग। सभ्य के लिए डिसेंट का यूज़ होता है, क्योंकि फिल्म इंडस्ट्री के लोग सभ्य लोग नहीं होते हैं, because film industry people are not decent people. मुझे उस मकान मालिक का फ़ोन भी आया था और उसने कहा, ठीक है, इवन मतलब मुझ मतलब फ़ोन भी आया था, तो इस इवन को आप चाहो तो या तो कॉल से पहले लगा दो, ठीक है, I got even call, ऐसे भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। मैंने बताया हुआ है कि हिंदी में जिस चीज़ के बाद भी आ रहा हो, इंग्लिश में आप इवन उस चीज़ से पहले लगा दो, तो आप कॉल से पहले भी लगा सकते थे और इवन से सेंटेंस शुरू करोगे तब भी वो सेंस सेम रहेगा। मुझे उस मकान मालिक का फ़ोन आया था, ठीक है, तो पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस है, Doer main word action, doer कौन है? मुझे, आई, फिर डिड, और फिर एक्शन क्या है? फ़ोन आना। तो गेट कॉल भी यूज़ कर सकते हो, रिसीव भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। मैंने गेट का यूज़ कर दिया, सो I did get आना चाहिए, लेकिन डिड छुपा गेट के अंदर, वो सेकंड फॉर्म बन गई। I got a call from that landlord, मुझे उस लैंडलॉर्ड का कॉल आया था, ठीक है। एंड ही सेट, और उसने कहा, सेंटेंस कौन सा है? और उसने कहा, ये भी आपका पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस है। Doer main word action, doer कौन है? उसने ही, मेन वर्ड did, action कहना से, लेकिन डिड छुप गया से के अंदर, सेड बन गया। एंड ही सेड, और उसने कहा, तो पूरा सेंटेंस क्या बना? मुझे उस मकान मालिक का फ़ोन भी आया था और उसने कहा, even I got a call from that landlord and he said Bollywood सुरक्षित जगह नहीं है, ठीक है, Bollywood सुरक्षित जगह नहीं है। अब ये सेंटेंस है आपका सिंपल प्रेजेंट सेंटेंस और नेगेटिव लगा हुआ है उसमें। सो फॉर्मूला क्या बनेगा? किसकी बात कर रहे हैं, फिर मेन वर्ड, फिर नॉट, फिर वो क्या नहीं है, ठीक है, ऐसे। सो Bollywood सुरक्षित जगह नहीं है, किसकी बात कर रहे हैं? Bollywood, Bollywood की बात कर रहे हैं। तो पहला है Bollywood, सिंगुलर है, इज, उसके साथ नॉट, अब वो क्या नहीं है? सुरक्षित जगह, अ सेफ प्लेस, ठीक है। सो Bollywood सुरक्षित जगह नहीं है, Bollywood is not a safe place, ठीक है, ये सेंटेंस बना। तो आज की वीडियो में इतना ही था। I hope आपके लिए वीडियो यूज़फुल रही होगी। कोई डाउट है, कोई कन्फ्यूजन है, कमेंट बॉक्स में जाइए, वहाँ मुझसे पूछिए। वीडियो अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, नए हैं लाइक सब्सक्राइब दोनों कीजिए। Thank you.